नमस्कार, इस वीडियो में हम समझेंगे कि किसी भी सरकारी कर्मचारी द्वारा सेवा काल के दौरान जो कटौतियाँ होती है, जैसे GPF और SI, GPF general provident fund, SI मतलब स्टेट इंश्योरेंस, इनमें से किसमें ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए और कौन सी हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण होती है और किस प्रकार से ये सेवा अवधि और सेवा समाप्ति के बाद में हमें लाभ देती है, इसके इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि GPF और SI इन दोनों के लिए कुछ निश्चित कटौतियाँ सरकार के द्वारा तय की गई है। तो सबसे पहले हम देखते हैं SI के बारे में, स्टेट इंश्योरेंस के बारे में। इसका एक स्लेब होता है और ये जो स्लेब है वो निर्धारित होता है आपके बेसिक के अनुसार। बेसिक जैसे आपकी बाईस हज़ार रुपये तक बेसिक है तो आपको मिनिमम आठ सौ रुपये रुपये का प्रीमियम देना होगा। इसमें एक और विकल्प होता है कि आप जैसे इस स्लेब में आते हैं तो उससे दो आगे, यानी कि किसी का प्रीम बेसिक बाईस हज़ार रुपये तक है तो वो अधिक से अधिक बाईस सौ रुपये कटवा सकता है। मान लीजिए बाईस हज़ार से कम है तो आठ सौ तो आपको अनिवार्य रूप से करना है। अगर आप चाहो तो इससे ज़्यादा कटवाना चाहो तो बारह सौ रुपये कटा सकते हो या बाईस सौ कटा सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं। अगर जैसे कोई लेक्चरर है तो लेक्चरर का बेसिक यहाँ से हम देख सकते हैं, हालाँकि यहाँ से शुरू हो जाता है लेकिन दूसरे तीसरे इंक्रीमेंट के बाद वर्तमान में जैसे हम कार्य कर रहे हैं तो उनके लिए ये तो तीन हज़ार तक चला जाता है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा आप सात हज़ार रुपये कटवा सकते हो। तो सात हज़ार से ज़्यादा कोई भी स्टेट इंश्योरेंस में इन्वेस्ट नहीं कर सकता। ये प्रीमियम प्रति माह के अनुसार होता है। अब हम देखते हैं GPF में रेट। तो ये मार्च 2018 से तय की गई है। GPF जनरल प्रोविडेंट फंड, सामान्य भविष्य निधि, और इसमें जो प्रीमियम होता है वो इस प्रकार से है, जैसे कि आ, कम से कम मान के चलिए आपका बेसिक तेईस हज़ार एक सौ रुपये तक है तो ऐसी स्थिति में आपको कम से कम चौदह सौ पचास रुपये कटवाने पड़ेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी कोई सीमा नहीं होती है। जैसे कि स्टेट इंश्योरेंस में अधिकतम हम सात हज़ार रुपये कटवा सकते हैं और GPF में अधिकतम की कोई सीमा नहीं रहती है। इतना होता है कि आपकी कुल सैलरी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे कोई कर्मचारी जिसकी कुल सैलरी पचास हज़ार रुपये है तो पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा आप कटौती नहीं कर सकते, इससे नीचे आप कितनी भी कटौती कर सकते हो, लेकिन मिनिमम इसमें भी पैसे कटवाना ज़रूरी है। मिनिमम प्रीमियम आपको भरना ही पड़ेगा। और इसके अलावा अगर आप करना चाहते हो तो इसका फ़ायदा क्या रहता है कि इसमें ब्याज दर उच्च है और ऐसी स्थिति में लोग ज़्यादा से ज़्यादा GPF में इन्वेस्ट करते हैं।
अब दरअसल हमने जैसे देखा था कि SI का जो प्रीमियम है वो अधिकतम सात हज़ार रुपये है और GPF के प्रीमियम की अधिकतम कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है। आप कितना भी पैसा उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, बशर्ते कि आपके कुल शरीर से ज़्यादा नहीं हो सकता। अब उसके बाद में कोई भी हम इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें एक अच्छा रिटर्न चाहते हैं। रिटर्न चाहते हैं, रिटर्न किस समय मिल सकता है कि जैसे GPF और SI दोनों ही दो कंडीशन में मिल सकते हैं। जैसे या तो वो कार्मिक सेवानिवृत्त हुआ हो या फिर स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति तो भी वो सेवानिवृत्ति है, या फिर किसी कार्मिक की सेवा काल के दौरान मृत्यु हो गई है। अब मान के चलिए कोई ऐसा कार्मिक जिसकी सेवा काल के दौरान मृत्यु हो जाती है तो GPF और SI का जो अमाउंट है वो उसके नॉमिनी को मिल जाता है। ठीक है, अब इन दोनों में अंतर यहाँ क्या आ जाता है, जैसे कि कोई GPF कर्मचारी सेवानिवृत्त हो गया तो उसने जितना भी पैसा इन्वेस्ट किया है अपने सेवा काल में वो वो पैसा प्लस ब्याज सहित उसे वो पैसे कैश में दे दिए जाते हैं, उसमें किसी प्रकार की कोई कटौती नहीं होती है। और GPF में ब्याज है वो वर्तमान में सात पॉइंट एक प्रतिशत है, तो अच्छा ब्याज देती है ये। और इसके बाद में हम देखते हैं SI. SI में ब्याज के बजाय बोनस दिया जाता है और बोनस की रेट है वो समय समय पर अलग अलग होती है और वर्तमान में देखा जाए तो लगभग एक हज़ार रुपये पर नब्बे रुपये का बोनस। और ये दरअसल इसका कोई एक निश्चित फॉर्मूला है जिसके माध्यम से ये निर्भर करता है आपका, आपकी वर्तमान उम्र और इसके साथ साथ आपकी मंथली प्रीमियम और सम एश्योर्ड, इसके आधार पर ही ये जो बोनस है वो निर्धारित करता है कि कितना आपको दिया जाएगा। ये आपका जो बीमा धन है इसे हम सम एश्योर्ड कहते हैं। जैसे कि आप किसी भी प्राइवेट कंपनी से या फिर बीमा कंपनी से जो बीमा करवाते हैं, आपको कहा जाता है कि हम दस लाख का बीमा करते हैं, तो दस लाख ये है तो ये ये सम एश्योर्ड होता है, बीमा धन इसे कहा जाता है। मान लीजिए अगर किसी GPF कर्मचारी की मृत्यु हो गई, तो मृत्यु होती है तो ऐसी स्थिति में जो उसका जमा धन है वो उसकी नॉमिनी को दे दिया जाता है। नॉमिनी कर्मचारी की पत्नी भी हो सकती है या फिर कोई भी जो नॉमिनी जिसको जिसको उस कर्मचारी ने बना रखा है, नॉमिनी कर रखा है, उसे उसे वो पैसे मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पर स्थिति दूसरी है। SI में क्या होता है कि अगर SI कर्मचारी की किसी की मृत्यु हो जाए तो ऐसी स्थिति में बीमा धन का दुगुना मिलता है। मान लीजिए आपका सम एश्योर्ड, आप किसी भी कर्मचारी का सम एश्योर्ड दस लाख रुपए है, ठीक है, तो दस लाख रुपए है और बीमा धन इसी को कहा जाता है, तो दस लाख रुपए है तो सेवा काल में अगर किसी कार्मिक की मृत्यु हो गई तो उसे बीस लाख रुपए मिलेंगे। कितने? बीस लाख रुपए SI के रूप में मिलेंगे। किसे मिलेंगे? नॉमिनी को मिलेंगे, जिसे उन्हें नामित कर रहा है।
अब उसके बाद में ब्याज ब्याज जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि GPF की जो ब्याज दर होती है वो प्रत्येक तिमाही में सरकार द्वारा निर्धारित की जाती है। वर्तमान में देखा जाए तो 7.1 प्रतिशत की ब्याज दर राज्य सरकार प्रत्येक SI कर्मचारी को, यानी कि SI प्रीमियम की कटौती करवाने वाले प्रत्येक राज्य कर्मचारी को देती है। बोनस SI में बोनस दिया जाता है एक हज़ार रुपये पर नब्बे रुपये का बोनस सरकार की ओर से। ये प्रतिवर्ष परिवर्तित भी हो सकते हैं और ये सरकार के द्वारा अपने कैलकुलेशन स्तर पर ही इसको कैलकुलेट किया जाता है। अब हम देखते हैं कि SI और GPF में अंतर क्या है और किस में ज़्यादा इन्वेस्ट करने से हमें फ़ायदा है। अब दोनों में अंतर क्या है? एक है बीमा पॉलिसी, जैसे कि बीमा भी है और बचत भी है, आपको रिस्क कवर देता है। मान लीजिए कोई कर्मचारी जिसकी मृत्यु हो गई तो ऐसी स्थिति में उसे डबल सम एश्योर्ड दिया जाता है, बीमा धन जो उसका है उसका दोगुना उसे पे किया जाता है नॉमिनी को। लेकिन GPF एक भविष्य निधि है, जितना पैसा आपने जमा किया उस पर जितना धन ब्याज आपको मिला उतनी ही राशि उसे दी जाएगी, चाहे मृत्यु की स्थिति में हो या फिर सेवानिवृत्ति की स्थिति में हो। SI की अधिकतम सीमा है, लेकिन GPF की कोई अधिकतम सीमा उपस्थित नहीं है। अब इन दोनों में आ, में से किस पर ज़्यादा इन्वेस्ट हमें करना चाहिए? मान के चलिए, क्योंकि इससे पहले क्या था कि GPF पर किसी प्रकार का कोई टैक्स नहीं लगता था, लेकिन वर्तमान में सरकार ने क्या किया है, एक आदेश निकाला है जिसके अनुसार पाँच लाख रुपए से ज़्यादा अगर कोई GPF कर्मचारी अपने खाते में इन्वेस्ट यानी कि सेव करके रखता है तो उस पाँच लाख पर जो प्रति वर्ष ब्याज मिलेगा, उस ब्याज पर पाँच लाख से ज़्यादा पर जो ब्याज मिलेगा उस ब्याज पर इनकम टैक्स लगेगा। मान के चलिए मैंने आपको एक कार्मिक दिखाया था, आपको उनतीस लाख रुपए उनके GPF खाते में है, डेढ़ लाख रुपए प्रति माह प्रति साल है वो इनको इन्वेस्ट जो इंटरेस्ट मिलता है, तो ऐसी स्थिति में उनके जो एक लाख रुपए पर ब्याज लगेगा। तो ब्याज किस रूप में लगे, ब्याज में जो इन, इनकम टैक्स लगेगा वो इनकम टैक्स कैसे लगेगा कि एक लाख रुपए का तीस प्रतिशत, क्योंकि वो कार्मिक ऑलरेडी तीस वाले स्लैब में आ चुका है, तो समस्या यहाँ पर तीस हज़ार रुपये का इनकम टैक्स उसे देना पड़ेगा। लेकिन SI में इस प्रकार का कोई प्रावधान नहीं है, क्योंकि SI की अधिकतम सीमा है वो सात हज़ार रुपये। तो मेरा ये मानना है कि SI में जहाँ तक हो सके अधिकतम इन्वेस्ट करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इसमें जो अधिकतम जहाँ पर हम इन्वेस्ट करेंगे तो वहाँ पर बोनस भी अधिकतम आएगा और इसके साथ साथ सेवा काल में मृत्यु की स्थिति में वो अधिकतम यानी कि दोगुना बीमा धन है उसकी राशि अपने नॉमिनी को मिल सकती है। तो इस प्रकार से आप दे, आपने देखा कि एक SI पॉलिसी है, दूसरी GPF पॉलिसी है, दो अलग अलग पॉलिसीज है जो, जो राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।